भव्यात्माओं, आज मैं आपको ले चलूं श्री गौतम स्वामी ने जो कहा है, सदा करेमि क्रियमम नानानम दर्शनानम चरितानम सदा करेमि क्रियमम। सदा कृतिकर्म करना चाहिए, हम कृतिकर्म करते हैं, सदा कृतिकर्म करते हैं। इस कृतिकर्म का वर्णन विशेष रूप में मूलाचार में आया है। श्री कुंद कुंद देव ने मूलाचार में इसका विशेष प्रतिपादन किया है और विस्तार से मूलाचार में, अनगार धर्मामृत में, आचार सार आदि ग्रंथों में विस्तार से इसका उल्लेख है। मैं आपको मूलाचार, श्री कुंद कुंद स्वामी के मूलाचार की गाथा सुनाऊं। दोणदम तु जदा जादम वारसावत्तमेव च चतुस्थिरं त्रिशुद्धिं च किदियम्मं पमुञ्जदे। दोणदम, जिसमें दो बार प्रणाम आता है और यथाजात मुद्रा के धारी महामुनि, यथाजात मुद्रा को धारण करने वाले महामुनि जिसमें दो प्रणाम करते हैं। बारसावत बारह आवर्त, दो प्रणाम, बारह आवर्त, चतुर्सिर, चार बार नमस्कार, शिरोन्नति, चार शिरोन्नति जो इसमें हुए उसका नाम है कृतिकर्म। दो बार बैठकर प्रणाम करना, नमस्कार करना और बारह आवर्त जिसमें है और जिसमें चार बार शिरोन्नति है, त्रिशुद्धि पूर्वक मनोचन काय की शुद्धि पूर्वक, उसी का नाम है कृतिकर्म। ये Kritikarm Vidhi मुख्य रूप से सामायिक में सिखाई जाती है। देववंदना सामायिक में साधुगण तो करते ही हैं, श्रावकों के लिए भी <coughs> करना चाहिए। साधुओं के तो एक कृतिकर्म अहोरात्र में अट्ठाईस माने हैं। जैसे अट्ठाईस मूल गुण है, ऐसे ही साधुओं के लिए, मुनि आर्यिका छिलक छिलका आदि के लिए, पिच्छीधारी के लिए, गृह त्यागियों के लिए ये कृतिकर्म अट्ठाईस हैं। और श्रावकों के लिए मुख्य रूप से आचार्य महाराज की परंपरा में जैसा कि मैंने जाना है, ये कृतिकर्म मुख्य रूप से आठ हैं। चार तो उनकी देव पूजा में आ जाते हैं। सुबह देव पूजा, सामायिक देव पूजा बिना सर्वा दूरा सामायिक की क्रिया। श्रावक जो है सामायिक क्रिया अपनी देव पूजा पूर्वक करते हैं, उसमें चार भक्ति आती हैं।
सिद्ध भक्ति, चैत्य भक्ति, पंचगुरु भक्ति और शांति भक्ति। और मध्यान्ह में दो भक्ति, चैत्य भक्ति और पंचगुरु भक्ति पूर्वक देववंदना, यानी सामायिक देववंदना और सामायिक विधि एक ही है। और सायंकाल में दो काव्य चैत्य भक्ति और पंचगुरु भक्ति क्या है। ऐसे आठ कृतिकर्म श्रावकों के लिए मुख्य हैं, साधुओं के लिए अट्ठाईस कृतिकर्म हैं। अट्ठाईस कृतिकर्म में मैं आपको उनकी संख्या गिना दूं। त्रिकाल सामायिक के चैत्य भक्ति और पंचगुरु भक्ति पूर्वक दो दो का कृतिकर्म होते हैं, चैत्य भक्ति पंचगुरु भक्ति के। ऐसे छह कृतिकर्म हो गए त्रिकाल सामायिक के। और प्रतिक्रमण में चार होते हैं, सिद्ध भक्ति, प्रतिक्रमण भक्ति, वीर भक्ति और चौबीस तीर्थंकर भक्ति। तो दैवसिक प्रतिक्रमण और रात्रिक प्रतिक्रमण, जैसे रात्रिक प्रतिक्रमण अभी हम कर चुके हैं, दैवसिक प्रतिक्रमण सायंकाल में होगा सामायिक के पहले। तो ये जो है आठ कृतिकर्म हुए। और स्वाध्याय चार बार माना है, पूर्वाह्न, अपराह्न, दिन में दो बार और रात्रि में दो बार, पूर्व रात्रिक और पश्चिम रात्रिक, वैरात्रिक। तो स्वाध्याय में तीन तीन कृतिकर्म है। श्रुत भक्ति और आचार्य भक्ति के प्रारंभ में दो दो कृतिकर्म और श्रुत भक्ति पूर्वक समापन करना, ऐसे तीन कृतिकर्म। तो चार बार स्वाध्याय के बारह कृतिकर्म हो गए। और रात्रि योग प्रतिष्ठापन, जहाँ रहे हैं वहाँ रात्रि के लिए नियम कर लेते हैं, इतनी सीमा के अतिरिक्त रात्रि में कहीं गमन नहीं करेंगे। तो योग भक्ति Kritikarm Vidhi से योग भक्ति पढ़ते हैं और प्रातःकाल प्रतिक्रमण करके उसका निष्ठापन, वो वैरात्रिक स्वाध्याय करके रात्रि योग का निष्ठापन कर देते हैं, खुले हो जाते हैं दिन में कहीं भी जाए। तो दो योग भक्ति के ऐसे अट्ठाईस कृतिकर्म साधुओं के माने हैं। कृतिकर्म की विधि में मैं आपको ले चलूँ, इसमें चार मुद्राओं का प्रयोग होता है। आप मुद्राओं की तरफ ध्यान देंगे। एक तो मुद्रा है जिसे कहते हैं मुक्ता शक्ति मुद्रा। ये है ऐसी चिपके हाथ को, हाथ को चिपका करके और जोड़ना, ये है मुक्ता शक्ति मुद्रा। और वंदना मुद्रा है मुकुलित मुद्रा, हाथ को कमल के बॉडी के समान, बंद हुए कमल के समान मुकुलित करना, ऐसा फुला करके, यह है वंदना मुद्रा। और योग मुद्रा पद्मासन से बैठ गए या अर्ध पद्मासन से बैठ गए, वो योग मुद्रा है।
बाएँ हाथ की हथेली पर दाएँ हाथ हथेली रखकर आदि। और जिन मुद्रा है जो दोनों हाथों को लटकाकर दोनों पैरों को चार अंगुल के अंतर से रखकर खड़े हो गए, जैसे खड़गासन प्रतिमाएँ हैं। इसी प्रकार खड़े होकर काव्य आदि करना, ये है जिन मुद्रा। तो जिन मुद्रा, योग मुद्रा, मुक्ता शक्ति मुद्रा और वंदना मुद्रा, चार मुद्राओं का प्रयोग इस कृति, एक कृतिकर्म में होता है। जैसे खड़े होकर प्रतिज्ञा की, नमोस्तु पौराणिक देववंदनायाम चैत भक्ति का सरगम करो में हम। ये पौराणिक देववंदनायाम पूराचार अनुक्रमण सकल कर्म क्षार संभाव पूजा वंदना समेतम चैत भक्ति का सरगम करो में हम, ये प्रतिज्ञा की खड़े होकर। फिर बैठ करके गवासन से पंचांग नमस्कार किया या साष्टांग नमस्कार किया, ये एक प्रणाम हो गया। तो प्रतिज्ञा करते और एक नमस्कार किया प्रणाम, इसका नाम प्रणाम है नमस्कार, चाहे पंचांग या साष्टांग। ये एक हो गया। पुनः तीन आवर्त, आवर्त ऐसे कहते हैं बाएं तरफ से दाएं हाथ को घुमा करके और जो किया जाता है इसको आवर्त कहते हैं। एक, दो, तीन, तीन आवर्त करके और बंधी हुई उंगली पर मस्तक को रखना, ये तीन आवर्त और एक शिरोन्नति, तीन आवर्त एक शिरोन्नति पूर्वक करके फिर नमोकार मंत्र का उच्चारण, चत्तारि मंगल पाठ का उच्चारण, अढ़ाई द्विदोष देश उपन्नारस का आदि ये पाठ पढ़ा जाता है। ये कृतिकर्म की विधि छपी हुई है गणधर वाणी, गौतम गणधर वाणी में, आपको इसका अध्ययन अवश्य करना चाहिए। गौतम गणधर वाणी के दस अध्याय जो मैंने निकाले थे संक्षेप में, तो उसे दूसरे अध्याय में ही ये छपी है। तो इसमें जो है तीन आवर्त और एक शिरोन्नति करके नमोकार मंत्र चत्तारि मंगल पाठ करके अढ़ाई द्विदो समुद्र सुपर्णारस कर्म भूमि सुजावरंतानम भयवंतानम आद्यरानम तिथ्यरानम जिनानम जिनोत्मानम केवलयानम सिद्धानम बुद्धानम परिनिबुद्धानम अंतेडानम पारडानम धम्माय्यानम धम्मदेशानम धम्मनायगानम धम्मवर्चावरं चकोटिनम देवाहि देवानम नानानम दर्शनानम चरितानम सदा करेमि किरिमम करेमि भन्ते सामाय्यम सब सावद्योगम पच्चखामि जावज्जीवं तिहन मनसा वत्सा कायन न करेमि न कारेमि किरन्तपि न समन्मनामि तस् भन्ते ऐचारं पडिक्वामि निंदामि गिरहामि जावरहन्तानं भयन्तानं पज्वासं करेमि ताव कालम पाव कुमुदचर्यं बोधसरामि। ये पाठ प्राकृत में है, श्री गौतम स्वामी के मुख से निकला हुआ, और ये सामायिक दंडक कहलाता है। इसमें फिर पढ़ करके तीन बार तीन आवर्त एक सुन्नति करके पुनः पंचांग नमस्कार की, पुनः सत्ताईस श्वासोच्छ्वास में नौ बार का अवसर किया। नौ बार नमोकार मंत्र का जाप किया, सत्ताईस श्वासोच्छ्वास में। नमो अरहंताणम बोलकर श्वास खींचना, नमो सिद्धाणम बोलकर श्वास छोड़ना, नमो आर्याणम बोलकर श्वास खींचना, नमो आर्याणम बोलकर, नमो उपाध्यायणम बोलकर श्वास छोड़ना, नमो लोहे बोलकर श्वास खींचना और सर्वसाहनम बोलकर छोड़ना। ये प्राणायाम विधि पूर्वक श्वासोच्छ्वास विधि पूर्वक एक नमोकार मंत्र तीन श्वासोच्छ्वास होते हैं। ऐसे नौ नमोकार मंत्र में सत्ताईस श्वासोच्छ्वास करके फिर साष्टांग नमस्कार करना। खड़े होकर अगर कर रहे हैं विधि कृति कर्म की तो पुनः खड़े हो जाना, बैठ कर कर रहे हैं तो बैठ जाना योग मुद्रा से। तो ये नौ बार नमोकार मंत्र सत्ताईस श्वासोच्छ्वास में जब के नमस्कार करना तो दो प्रणाम हो गए। प्रारंभ में प्रतिज्ञा में प्रणाम किया, पुनः कायोत्सर्ग में किया और तीन आवर्त एक शिरोन्नति पढ़ करके सामायिक दंडक शुरू किया था और तीन आवर्त एक तीन आवर्त एक शिरोन्नति करके ये करे ये ताव कालम पावकमम द्वितीयम बोस्रामी पिया पढ़ा, सामायिक दंडक पूर्ण करके तीन आवर्त एक शिरोन्नति करके कायोत्सर्ग किया जाता है। तो छः आव, छः आवर्त और दो शिरोन्नति हो गई। अब कायोत्सर्ग करके पंचांग नमस्कार करके दो प्रणाम हो गए। फिर वंदना मुक्ता सुक्ति मुद्रा, मुक्ता सुक्ति मुद्रा से सामायिक दंडक पढ़ते हैं और मुक्ता सुक्ति मुद्रा से ही थोस्वामी पाठ पढ़ते हैं। मुक्ता सुक्ति मुद्रा बना लिया। ये मुक्ता सुक्ति मुद्रा है, इसे थोस्वामी हम जनवरी तीन आवर्त एक सुनती करने पहले वंदना मुद्रा से तीन आवर्त एक सुनती, पुनः मुक्ता सुक्ति मुद्रा से थोस्वाम्यम जनवरे तिथ्यरे केवली अनंत जिने नरपवर लोय मही ये भी रमणे महापण्णे आदि ये पूरा पाठ पढ़ लिया। ये स्वामी पाठ में चौबीस तीर्थंकर की स्तुति है, श्री गौतम स्वामी के मुख से निकली। जिसमें अंत में आता है सायर में गंभीरा सिद्धा सिद्धि मम दिशंतु। ये अंतिम हाँ पंक्ति जिसमें आठ आठ काव्य हैं, आठ काव्यों में अंतिम पंक्ति पढ़ करके तीन आवर्ती एक श्रीमती कर लिया। तो ये सामायिक दंडक के पहले तीन आवर्त एक शरणति, सामायिक दंडक के अंत में तीन आवर्त एक शरणति, थोस्वामी के पहले तीन आवर्त एक शरणति और थोस्वामी के बाद तीन आवर्त एक शरणति। तो बारह आवर्त हो गए, चार शिरोन्नति हो गई और प्रतिज्ञा में प्रणाम और कायोत्सर्ग के बाद प्रणाम, दो प्रणाम यानी दो नमस्कार हो गए। तो दो प्रणाम दो दम दू तथा जादम बारसावत में, जिसमें दो प्रणाम हो, बैठ करके नमस्कार करना और बारह आवर्त हो, चार शिरोन्नति हो, वो कृतिकर्म कहलाता है। ये कृतिकर्म की विधि हमें और आपको अच्छी तरह सीख करके करना ही चाहिए।
और आचार्यों ने बताया है, मूलाचार में इसका बहुत विशेष स्पष्टीकरण है और अनगार धर्मामृत उससे अधिक और विशेष स्पष्टीकरण है। विशेष अनगार धर्मामृत की नौवीं, आठवीं, नौवीं अध्याय में इसका बहुत विस्तार से वर्णन है। तो भव्यात्मा बात यही है कि अनगार धर्मामृत को भी जब आशाधर जी ने लिखा होगा तो उन्होंने अनेकों ग्रंथों का आलोचन करके उन्होंने जगह जगह बताया है कि मूलाचार और भगवती आराधना आदि आचार्यों के ग्रंथ, आचार सार आदि ग्रंथों के आधार से ही उन्होंने मुनियों के लिए अनगार धर्मामृत, श्रावकों के लिए सागर धर्मामृत लिखा है। तो बात है, सभी ग्रंथ हमें प्रामाणिक हैं और हम सभी साधुओं को, पिच्छीधारियों को, दिगंबर जैन मुनि आरिका आदिकों को तो सबसे पहले श्री कुंद स्वामी का मूलाचार, श्री वीरनंदी आचार्य का आचार सार, मूलाचार प्रदीप सकल कीर्ति आचार्य का और अनगार धर्मनाथ आशाधर जी का इन ग्रंथों का स्वाध्याय करके ये सब कृतिकर्म विधि अपने अट्ठाईस मूल गुण और अट्ठाईस कृतिकर्म आदि को अच्छी तरह समझना चाहिए। यही मेरी भावना, प्रेरणा और साधुओं के लिए भी और श्रावकों के लिए भी और हमारी बात को सुनने वाले सभी श्रावकों के लिए बहुत बहुत मंगल आशीर्वाद, बहुत।
जब बोलो भारत गौरव दिव्य शक्ति गणिनी प्रमुख श्री ज्ञानमती माता जी की।